नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों आज आपका चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं a fellow traveller. ये आपका सेकंड चैप्टर होगा प्रोज में, और इस चैप्टर में आपको आने वाला है बहुत ही आनंद। तो आप इस चैप्टर की सभी वीडियो को देखें जिससे कि आप इस स्टोरी का आनंद ले पाएँ। तो इसमें लेखक और एक मच्छर के बीच में बहुत कुछ होता है, लड़ाई होती है, बहुत कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ है। और लेखक भी बहुत तौर में अपने उसमें रहते हैं, रौब में, मच्छर भी अपने रौब में रहता है। और कैसे इन दोनों के बीच संवाद होता है, फिर लेखक कैसे मच्छर के प्रति कैसे अपनी भावनाओं को विकसित करता है। और ये पहले तो ये चाहते हैं कि हम मच्छर को लड़का देंगे, बट ये ऐसा ये कुछ नहीं कर पाते हैं। तो चलिए जानते हैं चैप्टर में, और ये चैप्टर देखिए स्टार्ट करते हैं। A fellow traveller, एक यात्रा का जो यात्रा कर रहा होता है व्यक्ति, उसका साथी। ये लिखा है A.G. Gardiner ने। 1865 में इनका जन्म हुआ, 1946 में ये दुनिया को अलविदा कर गए थे, यानी ये निकल लिए थे इस दुनिया से। अवार्ड द ऑथर के बारे में जानेंगे, देखेंगे। A.G. Gardiner a distinguished, distinguished का मतलब होता है रेस्पेक्टेबल यानी सम्माननीय। ओके, जर्नलिस्ट, जर्नलिस्ट का मतलब होता है पत्रकार। एन इमिनेंट, इमिनेंट का मतलब होता है फेमस, आप इसका लिख सकते हो इमिनेंट का फेमस। ओके, इमिनेंट का मतलब क्या होता है? फेमस होता है। इसके बाद ऐसे राइटर, ऐसे राइटर थे, एक फेमस ऐसे राइटर थे ये। इनका जो जन्म हुआ था, ही वॉज बॉर्न इन 1865, 1865 में इनका जन्म हुआ था। एज अ जर्नलिस्ट, जर्नलिस्ट के तौर पर, एज अ, एज अ का मतलब होता है के तौर पर। अब ऐसे मान लीजिए आप अभी स्टूडेंट हो class 12th के, तो एज अ क्ला, एज अ स्टूडेंट, स्टूडेंट, स्टूडेंट के तौर पर आपके जो प्रिंसिपल हैं एज अ प्रिंसिपल, प्रिंसिपल के तौर पर, आपकी मम्मी है as a mother, as a father, father के तौर पर, एज अ ग्रैंड फादर, दादा के तौर पर। तो इस तरीके से आप कह सकते हो इनको। तो जर्नलिस्ट के तौर पर इन्होंने जो, अ, कार्य किया है एज अ जर्नलिस्ट, तो इस तरीके से आपको मैंने बता दिया कैसे आपको यूज करना है। As a journalist, as a mother, as a father, as a grandfather, किसी के भी तौर पर आप अगर रोल निभा रहे हो अपना, अपने इस रियल लाइफ जीवन में, तो आप उसके तौर पर अपना कार्य कर सकते हो। ठीक है, तो उसके तरफ एज ए कह सकते हो। एज अ फ्रेंड मतलब मित्र के तौर पर मैं आपके लिए ये करना चाहूँगा। मान लीजिए आप कुछ करना चाह रहे हो किसी के लिए, अपने मित्र के लिए। ही वर्कड, उन्होंने कार्य किया, एंड और edited, edited the Daily News, और डेली न्यूज़ एजेंसी में इन्होंने एक एडिटर के तौर पर काम किया। 17 ईयर्स, 17 साल तक, इन लंदन। कहाँ पे किया था? लंदन में किया था। 17 साल तक इन्होंने लंदन में काम किया था। किस एजेंसी में? तो द डेली न्यूज़।
ओके, ये एजेंसी का नाम है। ही रोट सेवरल, उन्होंने लिखे, रोट सेवरल मतलब अनेक, सेवरल अनेक, वॉल्यूम्स ऑफ द एसे, इन्होंने बहुत सारे वॉल्यूम्स ऑफ ऐसे लिखे, ऐसे निबंध लिखे। Under the pen name of, इनके पेन के, पेन से इन्होंने कौन कौन से निबंध लिखे, पेन, पेन का नेम क्या था, अल्फा ऑफ द प्लो, ये इनके पेन का नाम है। हिज प्रोमिनेंट, उनके फेमस, यानी प्रोमिनेंट का मतलब होता है फेमस, इमिनेंट, प्रोमिनेंट, फेमस एक ही बात है, यानी प्रसिद्ध। प्रसिद्ध वर्क्स आर, इनके जो प्रसिद्ध वर्क्स थे वो कौन कौन से थे, प्रीस्ट एंड किंग्स, इनका एक नॉवल था प्रीस्ट एंड किंग्स, यानी पुजारी और कौन, राजा। पेबल्स ऑन द सीओर, एक पेबल ऑन द सीओर इनका एक, अ, निबंध था, फेमस निबंध था पेबल्स ऑन द सीओर। पेबल्स मतलब होता है कंकड़, सी ओ सीर सोर्स, सोर्स का मतलब होता है ऑन द सोर्स, यानी जो समुद्र का किनारा होता है उसकी बात कर रहा है, source. Okay, and leaves in the winds, और एक निबंध था इनका लीव्स इन द विंड, यानी लीव्स मीन्स पंक्तियाँ और इन मीन्स में, विंड मीन्स हवा में, हवा में पत्तियाँ। अगर आप पूरा निकालोगे मीन तो हवा में पत्तियाँ निकलेगा। ही डाइड, उनकी मृत्यु हो गई इन 1946, 1946 में। But he will be remembered, परंतु उन्हें हमेशा याद किया जाएगा। और उन्हें हमेशा क्यों याद किया जाएगा वो भी आप देख लीजिए, इसमें लिखा हुआ है forever through his unique writings, उन्हें हमेशा याद किया जाएगा through his, through his unique experience, unique writings, उनके अद्वितीय लेखन के कारण उन्हें हमेशा क्या किया जाएगा, उन्हें हमेशा याद किया जाएगा। जानेंगे अब हम अबाउट द लेसन के बारे में। ओके, और चलिए जानते हैं। लिखा हुआ है अबाउट द लेसन, लेसन के बारे में। The lesson of fellow traveller, ये जो लेसन है fellow traveller has been selected, जिसे सिलेक्ट किया गया है, जिसे चुना गया है, लीव्स एंड विंड्स, वायु में पत्तियों, उन निबंध से इनके से इसे लिया गया है। It is a fine specimen of personal essay, इनका जो व्यक्तिगत ऐसे था उसका एक ये क्या है, प्रतिरूप है, एक नमूना है या एक, एक सैंपल है कह सकते हैं, स्पेसिमेन, समझ गए। The editor, the author here describe, यहाँ पर लेखक वर्णन करता है हाउ ही डेवलप्स, कैसे उसने, अ, विकसित की, अ फीलिंग्स ऑफ अफेक्शन, यानी, अ, प्रेम स्नेह की भावनाओं को कैसे उसने डेवलप किया। अफेक्शन का मतलब होता है स्नेह, फीलिंग मीन्स होता है भावना, ओके, लिख लीजिए मीनिंग्स। डेवलप मीन्स होता है विकसित करना, तो डेवलप्स की फॉर अ मॉस्क्यूटो, एक मच्छर के लिए, एक मच्छर के लिए उसने कैसी, कैसे भावनाओं को अपने क्या किया, डेवलप किया।
ओके, कैसे उसने डेवलप किया मॉस्किटो के लिए, यानी आप इसे नेट भी कह सकते हो। इस तरीके से ये मॉस्किटो की एक दूसरा वर्ड हो जाएगा मॉस्किटो के लिए। रिगार्डिंग हिम, उसके सम्मान में उसने अपने अंदर कैसे फीलिंग्स को डेवलप किया, तो एज a fellow traveller, एक यात्रा के साथी के तौर पर उसने कैसे उसके लिए फीलिंग्स को अपनी को डेवलप किया। एंड, एंड अ मोर्टल, और एक फेलो मोर्टल के तौर पर। मोर्टल मतलब होता है जो नश्वर, जो मरने वाला हो, यानी हम लोग हैं, हम लोग भी मरने वाले, जिसने जन्म लिया वो तो लुढ़केगा ही। तो उसके तौर पर इन्होंने यहाँ पे बात करी है। तो इस वीडियो में मैंने बताया था आपको about the lesson, about the author के बारे में मैं बताऊंगा, तो मैंने आपको पूरी जानकारी दे दी है। और नेक्स्ट वीडियो के पार्ट नंबर टू में आपको मैं यहाँ से स्टार्ट करूँगा, और यहाँ से स्टार्ट करने के बाद मैं आपको बताऊँगा, यहाँ से स्टार्ट करके, और मैं सोचूंगा कि आपके कम से कम दो पैराग्राफ तो आपके कंप्लीट हो ही जाएं यहाँ तक। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही। अब मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में, तो तब तक के लिए आपसे लेंगे विदा। Thank you.